हलो दोस्तो इस पीडियों में हम लोग बात करेंगे चन्ने सुपर किंग वसेस मुमे इंडियन्स के बीच IPL का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में टीम कॉंबिनेशन भी जानेंगी तो डेरेट बात कर लेते हैं पहले इस ग्राउंड की पिछ रिपोर्ट की उपर तो अभी तक दोस्तों IPL के इस ग्राउंड पर 125 मुकावले खेले गया है जिसमें से जो टीम पहले बैटिंग किया 66 बार जीती है और जेज करते हैं यहाँ प प्रटन देखिए का तो दोस्तों यहाँ पर low scoring match जादा तर हुए हैं और 40 बार और 150 और 190 के बीच में यहाँ पर दोस्तों जादा तरह स्कोर रहे हैं और 200 के प्लस भी यहाँ पर देख सकते हैं कि 19 बार स्कोर जा चुका है और पिछला मुकावला जो इस ग्राउंड पर हु जी लिए जिसमें से 2 मुकावला जीती है 2 मुकावला जीनली है ओफ रल देखा गयांचार मकावलामें 16 पर फास्ट बॉलर्ट की मिले हैं 26 विचेंट तो यह तो होगी दोस्ते हैं पर हमारी पूरी pitch report update बात कर लेते हैं दोनों teams के बीच head to head records की उपर तो दोस्तों दोनों teams के बीच अभी तक पूरे IPL के इतिहास में 35 बार मुकाबला हुआ है आमने सामने जिसमें से चैन्ने सुपर किंग की बात करें 15 बार बाद जिमारी है और मुमें इंडनेस एक सोंतावी रन का टार्गेट जी थी वह बहुत यसानी से 19 बे ओहर में चैन्ने ही वह टार्गेट चेस करके 7 विकेट से जीती है इसी सिजन और पिछले से जन दो मुकाबला हुआ है एक मुकाबला चैन्ने जीती है और एक मुकाबला मुमबई तो कहीं तो कार्टे कर देखने को मिलती है रिस्ट फॉर्म की बात करें लिसेंट में तीन मुकाबला जीते हुए आ और दोस्तों ही मुकाबला जीते हैं अब बात कर लेते हैं जो एक मुकाबला दोनों टीम्स के बीच इसी सिजन खेला गया, उस मुकावले में कौन-कौन से प्लियर एक दूसरे टीम खेलाप अच्छा परफमेंस कियें, इससे देखकर आपको अंदर लग जाएगा, कौन से प्लियर को आपको Small League और Grand League के टीम्स में लेना चाहिए, तो सबसे पहले बात कर यादो, नीचे से बैटिंग करने आए थे, फ्लॉप रहे थे, बाकि सारे बैट्स में एवरेच परफमेंस किये थे, चैन्ने की तरफ से बात करे थे, डेविन कौन वे फ्लॉप रहे थे, बाकि रितुरद गया कवार्ड, चालिस वरन नोट आउट, अजिंके रहाने, एकस और मुंबेग की तरफ से बालिंग से भी फ्लॉफी रहे थे, चाला ज्वेंडरॉफ और कार्दिके को विखेट मिली थी, बाकि सारे बालर्ष को विखेट नहीं मिली थी, तो बालिंग से भी परफमेंस अथाषा, उस मुकावले में चैन्ने का और बैटिंग से भी तुड बहुत चन्ने के बॉलर्स पर और बैट्समें पर जारा फोकस करना है यह तो होगी दोस्ते हैं पर हेट टो हेट रिकोर्ड अपडेट बात कर लेते हैं क्या रहेगी यहां पर चन्ने सुपर किंग के इस मुकावले में प्लेंग लेवन तो दोस्तों चन्ने की तरफ से आपको बोलिंग कराते हैं देश पांडे और दीपक चेहर दिखेंगे और आखरी को भर में दीपक चेहर और एम पतिराना त्ये हो रहेगी दोस्तों यहां पर मुंबें सवर्ड़ दोस्तों चन्ने सुपर किंगी प्लेंगे अब इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परहमेंस और रिक पर वेलकम बोनस भी देखने को मिलेगा और इसके साथ सा दोस्तों यहां पर मैं खेलने के लिए आप लोग इसे बोल रहा हूं क्योंकि दोस्तों यहां पर बाकी अपस के मुताविक आपको बहुत ही लो इंट्री फीर देखने को मिलेगी जिसके कारण दोस्तों यहां पर आप लोगुटेश्ट जोइन करके direct savings भी कर सकते हैं और इसके साथ सा दोस्तों यहां पर आप लोग mega grand league में 35 रुपई तक जीत सकते हैं इस मुकावले में और इसकी application की खास बाती है कि यहां पर आप लोग 2nd inning में भी दोस्तों टीम बना सकते हैं, बिल्कुल सही सुनें, जाइए, जल से लड़नोट कीजें, 2nd inning में भी टीम बनाएं, 2nd inning में आपको पता यह जीतना बहुत ज़रासान है, और इस गेम में दोस्तों वीतिक जोपी इन सामिलर्स की लग सकते हैं तो दोस्तों बात कर लेते हैं, चैन्नाई सुपरकिंगे सारे फिलर्स के रिसेंट प्रहॉमेंस की उपर, तो सबसे पहले बैट्समें की बात करें, तो दोस्तों टॉप पॉर्डर में डेवन कॉनवे और रितुरज गाकवार्ट बहुत अच्छे फ़र्म में है, पिछला मुक बनाये थे मुंबई खिलाफ लेकिन रितुर एकवाट चारे सुरा नॉट आउट दोनों अच्छे फ़र्म में हैं, तो दोनों को आपको आपको स्मॉल लिंग में लेकर चलना है, खास करके दोस्तों डेवन कॉनवे जो की बहुत यादा अच्छे फ़र्म में है, अजिंके रहने का अच्छा रिकॉर्ड है, रिसेजन अजिंके रहने एक संदार पारी खेल चुके हैं, अरसा तक मुंबई खिलाब, तो इस मुकावले में से जादा इंपोर्टन अजिंके रहने रहेंगे, तो स्मॉल लिंग के हिसाब से डेविन कॉनवे, रितुलर के अकवाड और रजिंके रहने, आप लोग के रहेंगे, सिवाम दूबे, दोस्तों जो कि पिछले मुकावले में 28 सरंड बनाए हैं, और उसके पहले दोस्तों लगतार सतक बनाते हुए आ रहें, बताब हाप सेंचुरी तो इस मुकावले में भी आप लोग बहुत ज़रा इंपोर्टन रह ले सकते हैं, या तो डेविन कॉनवे, रितुरर गया कवाड़ा, जिंकर हाने और मोहेनली चारों को ले सकते हैं, क्योंकि मोहेनली इस मुकावले में थोड़ा ज्यादा इंपोर्टन हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि दोस्तों दोनों टीम से अच्छे फॉर्म में बहले स्टार्टिंग में मुंबई अच्छे फॉर्म में नहीं थी, लेकिन फिलाल तो अच्छे फॉर्म में आ चुकी है, तो मोहेनली मिडल ओर के बैट्समेन हैं, और आप लोग के लिए इस मुकावले में बहतरिन साबित हो सकते हैं, पिछले मुकावले में दस रणर बन दोस्तों अभी तक 14 विए ले चुके हैं, तो इन दोनों बोलर्स को तो आपको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, और रविंदर जटेजा को तो पिछले मुकावले में एक विगेट भी मिला है, तो दोस्तों यह दोनों बोलर्स को आपको लेकर चलना है, थोड़े बह अभी तक 7 विगेट ले चुके हैं, तो दोस्तों इस मुकावले के लिए बेश्ट रहेंगे क्योंकि इस ग्राउन पर स्पीनर्स को मदत मिलती है, तो यह दोस्तों आप लोग के लिए इंपोर्टन रहने वाले हैं, तो जो टॉप के मैंने नाम 4 लिख रखे हैं, 4 में से आ ले सकते हैं, अगर चैन्ने की टीम टॉस जीती है, तो, एम पथी राना ग्रेंड लिख लिए बेश्ट रहेंगे, दीपक चहर ग्रेंड लिख लिए खास करके दीपक चहर इसलिए, त्यूकि इनको मातर बहुत ही कम लोग ने लिए हो, 10-12% लोग लिए होएं, लेकिन जो कि अपना पिछला दोनों मुकाबला जीत कर आ रहे हैं, और इस मुकाबले में अगर मुंबे जीतेगी, तो बहुत ये बहतरीन पोजिशन पर आजेगे, पॉइंस ट्योल में, तो, दोस्तो, ओपनिंग करते हुए, आपको इसान की सन, रोहित सरमा दिखेंगे, फिर कैम पिछले मुकाले में बोलिंग कराये थे, फिर प्यूस चाओला, इस टार्टिंग में आपको केमरान गिरीन और अकास खान बोलिंग कराते हों दिखेंगे, और आखरी कवर में दोस्तो जोफरार रचर और आकास मदवाला तो ये तो जो रहेगी, यहां पर मुंबा इंडिन इन्होंने बनाया नहीं है पिसले मुकाले में जीरो अन बनाया है तो अस्मॉल लिग के हिस्साब से दोस्तों इनको आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं लेकिन ग्रैंड लिग में आप लोग के लिए क्लिए क्लिए बेस्ट रहेंगे क्यूंकि दोस्तों आपको पता है मुंबई इन्डियेंश की तरफ से रो पिछले बार थे हैं ये दोस्तों चैन्हीं के खिला अफिकी ठाक फ़ोम मे दीखे थें उतने लंबि पारी नहीं पेल्से एस मुकालय में आप लोग के लिए इस कप्टन के लिए बेश्ट रहेंगे और आप लोग इनको अस्मॉल लिए में भी ले सकते हैं एज ट्रंप लिडर के रूप में बाकि दोस्तों इसान की सब मिडल ओडर से मतलब ओपनिंग से बेश्ट रहेंगा पिछले मुकाले में 65 रंड बनाए हैं अस्मॉल लिक लिए सी गरीन को आपको लेकर चलना है दोस्तों अभी तक 23 रंड बनाए हैं पिछले मुकाले में 64 रंड तेंटी सरन हर मुकाले में संदार पारी खेल रहें और विकेट भी ले रहे हैं तो दोस्तों मिडल ओडर से आप लोग लिए सी गरीन और सूरिक मर्यादों बेश्ट रहें और आप लगो रोही सर्मा को कैटन आइस कैटन कर सकते हैं ग्रैंड लिंग में तिलक वर्मा की बात करें ग्रैंड लिक लिए बेश्ट रहेंगे टीम डेविड लिक लिए क्यूकि बैटिंग ओंडर नीचे है और अगर मुम्बे की टीम तॉस हारती है तो आप लोग लिए तिलक वर्मा टीम डेविड बेश्ट रहेंगे जो कि पीछले मुकावले में नौट आउट रहे हैं 26 रन 19 रन बना है और अपने दम पर मैच को भी जिता हैं थे आपको आप लोग ने देखा योगा पंजाग को खिलाफ अब बात करते हैं दोस्तों मुम्बै इंडियंस की सेक्षन को लेकर तो दोस्तों बॉलिंग सेक्षन में मुम्बै की तरफ से जो सबसेरा विकेट लिए हैं प्यूस चाला जो कि अभी तक 15 विकेट लिए हैं इनको तो दोस्तों आपको लेकर चलना है कैमरान ग्रीन की बात करें लगतार तीन मुकावले से तो विकेट नहीं मिली है लेकिन बॉलिंग करा रहा है और अब तक पांच विकेट लिए हैं तो दोस्तों मुम्बै की तरफ से मात्र प्यूस चाला या विए तक अच्छे बॉलिंग करा हैं तो दोस्तों आप लग अप्लेट करना भूलिया तो दोस्तों यहां पर अरसद खान खास करके ग्रैंड लिक लिए बेश्ट रहेंगा बाकी दोस्तों जोफरा अर्चर कुमार कारतिक है और यहां पर मदवाला को आप लोग ग्रैंड लिंग मेरोटेट करके ट्राइ कर सकते हैं खास करके जोफरा और अरसद खान तो यह होगी दोस्तों मुंबे इंडियंस के सारे बॉलर्स के भी रिकॉर्ड और इधर से जादा कुछ खास अप्सन नहीं है अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहां पर कीप लेर्स की उपर तो कीप लेर में दोस्तों चन्ने की तरब से जो हमारे रहेंगे तो यह होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी इटेल अनलेसिस अब हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉंबिनेसन की पर तो उससे पहला मैं आप सभी लोगों के यह बोल दू कि जो लोग भी दोस्तों चैनल पर पहली बारा हैं सबस्क्राइब जरूर कर लेजेगा ताकि आ प्लेग्राम पर अभी तक नहीं जूड़े हैं तो डिस्किप्सन मैंने लिंक दिया जेल से लाकर जूड़ जाए फाइनल टीम के लिए आपको वहीं पर मिलेगी बिल्कुल फ्री में टॉस के बाद तो बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों स्मॉल लीग की टीम की उपर फिर दोस्तों साथ या सतर परसेंट मैचेस में अच्छा पॉफरमेंस की हैं तो इस मुकाबले के लिए एमस धोनी आप लोग के लिए मेगा ग्रैंडली के लिए बहुत ही जड़ा बेस्ट रहेंगे आप लोग इनको ग्रैंडली में ले सकते हैं नीचे से आकर बैटिंग है तो सबसे पहले यहां पर हम लोग चैन्ने की तरब से रिटूर गया को आट को लेंगे जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है उसके बाद दोस्तों यहां पर हम लोग लेकर चलेंगे सूरे को मर्यादों को जो कि पिछले मुकाले में सबसे जूट के थोर पर खेले थे तो यहां पर दोस्तों मैं ऑल्रांडर्स पर थोड़ा बॉलर्स पर जारा फोकस करूंगा क्योंकि इस ग्राउंड पर जारत बॉलर्स को मरत मिलती है क्योंकि दोस्तों यह मुकावला चैन्ने में खेला जाएगा और जब पिछली बार दोनों टीम खेली थी दोस्तों आमने लेकर चलेंगा बाकी दोस्तों यहां पर आप लोग रोहिस सर्मा और तीला कौर्मा दोनों में से किसी को भी ले सकते हैं फिलाल मैं यहां पर रोहिस सर्मा को लेकर चल रहा हूं अपने मतला भरोसे के ऊपर आप लोग चाहें तो इनकी जगह पर यहां पर तीला कौर्मा को ल सकते हैं जो कि दोस्तों आप लोग ले बेस्ट रहेंगे लेकिन फिलाल यहां पर मैं मोहिनेली को इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि दोस्तों एक तो स्पीन बॉलिंग भी कराएंगे इस ग्राउंट पर स्पीनर्स इसको मरत मिलती है और ऊपर से बैटिंग करेंगी और मिडल्वर में आएंगे बैटिंग करने और आपको बता दो कि जब दोणों टीम्स I am पर हम लोग फुसार देस्पांडे और प्यूस्चाला को लेकर से लेगे जो कि दुनों टीम्स की तरफ से अच्छे फॉर्म में है देस्पांडे दोस्तों ले चुके हैं और प्यूस्चाला 15 विकेट तो इन दोनों को लेना ज़रूरी है उसके बाद मैं किनी को नहीं लोगा सबसे पहले में यहां पर मैं ऩहँव अग्यारा फोकस कर रहा हूं क्यूंकि दोस्तों देखा जा है कहीं न कहीं डो और आपको special grinding वाले वीडियो मिलेगे तुसमें और आपको डिटेल में समझाऊंगा फिलाल के लिए दोस्तों यहां पर हमारे तीन बॉलर को लेकर चल रहा हूं तीन दोस्तों ओल राउंडर तीन बैट्समन और दो विकटीपर को अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जा कि फाइनल टीम के लिए आपसे लोग टेलिग्राम पर जूरूर जाएगा दोस्तों क्यूंकि फिलाल मुझे पता नहीं कौन से टीम टॉस हीतेगी वहीं पर आपको टॉस के बाद फ्री में अपडेट्स मिलेगी तो दोस्तों यह रहना वाली हमारे यहां पर टीम की आपको डिसकिप्शन में दिया हुआ है जल से लोसो जाकर डॉलोट कीजिए और इस मुकावले में आप लोक लिए बहुती संदर यहां पर एक लाख रुपय का फ्री वे भी रखा गया है दोस्तों तो प्राइब्स लॉट फूल होने से पहले सब्लेग जाकर जॉइन कर ल और यहां पर मैं आजिंके रहाने को लेकर चल रहा हूँ जब यह पिछला बार खेले थे मुंबई खेला आप तो अर्सा तक बनाये थे तीस मुकावले के लिए बहुत यहरा बैस्ट रहेंगे सिवम दूबे से पहले बैटिंग करने को देख सकते हैं इस मुकावले में लेकिन दोस्ति यहां पर आप लोग को तीन बॉलर को लेना मतलब तीन प्लेर को लेकर चलना जरूरी है तो यहां पर आप लोग तीन बॉलर को ले सकते हैं और यहां पर ले लिजिए तो यहां पर हमारी भीजन लेओन की टीम तीन जहां पर मैंने बॉलर को लिया है दो और जो करेंगे तो आप लग कुछ अलग करने के लिए यहां पर छिसला भार आमने सामने की भेला तो अच्छा हमिज किये थे गाइकवारड 40 रान आट उर इसान के सन 20 25 रान बनायते हैं यह दोस्ति यहाँ पर हमारी वीजन 11 की टीम बात कर लेते हैं इस टीम की प्रिव्यू के ऊपर दोस्ति यह रहने वाली हमारी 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 वीजन 11 की टीम की प्रिव्यू कफ्तान रहेंगे ताकि आये कि सारे ब्लट साब को सबसे पहले मिले धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए